कॉंग्रेस पार्टी के अद्धेक्स और लीडर आप्पोजिशन इन राजशवा कल राजस्थान में अलुवर में जो भाशा प्रयोग किया है अबद्र भाशा ये भर्ती जिन्ता पार्टी के तरफ से और पार्लिमेंट के पार्लिमेंटरी पार्टी अफेर्स के मंत्री के न कॉनुगर्स वाले ये सब कॉंग्रेस का लेगसी है बिस क्लिव कि उच्वें म्हात्मा गांधी जिने कहा था कि कॉंग्रेस सुसर्जन करो अभी जो चला रहा है कि कांग्रेस ऊरजिनल कॉंग्रेस नहीं है सुभास चंदर भोस जी को सर्दार अवलब भाई पटेल बालगंगादर तिलक बाबा साहब अबड़कर ऐसे लोगों उनके साथ यहीं कॉंग्रेस जो ऊरजिनल कॉंगरेस थे उनके साथ कैसे व्यवहार किय सब जानते हैं कि तो इसलिए ये जो क्लेम करते हैं ये जो सतंतर से ना नी जो थे, सतंतर अंदोल में जो भाग लिये थे वो सब हमारा यी है ए बेसिकली दुस इस ए रॉग कंसेप्ट और रॉग ए ये बैसी तीड रॉग कंसेप्ट थिंकिंग और रॉग अप्रोच नकली कॉंग्रेस है नकली नेता लोग है। देख रबर स्टांप का अध्यक्स ऐसे बोलते हैं तो यह हम strongly condemn करते हैं। क्लेमिंग, once again I repeat, क्लेमिंग देख लेगेशी अप दी फ्रीडम स्ट्रगल and the people who participated in the freedom cycle, यह सब अपना ही है, यह जो बोलने का है न, इनका एक, I can call it as a very silly thing, एक गंदी सोच का एक उनका दिखाता है, इसलिए मैं इसका पुरा कंडम करता हूं और आग्रह करता हूं, इनका सोच यह इसा है, इनका mentality, mindset, सावरकर्द के बारे में ऐसे बोलते हैं, जैसे आप आप देखे हूंके, कॉंगर्स का एक निता मुठी एराणी के बारे में, क्या बद्र भाषा परोग किया, बद्धर भाषा परोग किया, इनका सोच यह जो रहूल गंदी को कुछ चंस है, उनके से कुछ नहीं एक पक्रते है, कम से कम जो खरगे जी है, थास, ही इन अग्रह At Least He Should Have Some, I Was Thinking That He Has Some Sense, That Is Some Common Sense, But He Also Doesn't Have, That Is Proven Today, I Strongly Condemn This कि अपने वाफी तो हम माफी के लिए हम मांग किया है हम सरकार में है हम सदन का बिजनेस चलाना चाहते हैं लेकिन हमारा प्रोटेस्ट हमने रिजिस्टर किया